अगर आपका adrak lahsun ka pest जल्दी ख़राब हो जाता है तो एक ये चीज़ डालने से बिल्कुल भी वो ख़राब नहीं होगा और दो से तीन महीने तक इसे आप चला सकते हो। बिल्कुल भी इनका ना तो कलर चेंज होगा, ना ही इसमें से स्मेल आएगी। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अदरक को ले लेना है, अच्छी तरीके से उसे धोने के बाद आपको छील लेना है। तो देखिए अदरक के ऊपर बहुत सारी गंदगी होती है, तो सबसे पहले उसे धो के आपको छील के कट करके रख लेना है। और यहाँ पे इसी तरह आपको लहसुन को ले लेना है, गार्लिक को ले लेना है, इसे भी आपको छील लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों को छील लिया है, दोनों की क्वांटिटी आपको सेम रखनी है। तो चलिए इसे मैंने छील के अलग रख दिया है, दोनों की क्वांटिटी मैंने बराबर ले ली है। अदरक और लहसुन को छीलने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं धोना है, नहीं तो इससे आपका adrak lahsun ka pest ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको छोटा वाला जार ले लेना है, बड़े वाले जार में बहुत अच्छा नहीं पीसा जाता है। तो सबसे पहले इसमें आपको ऐड कर देना है जिंजर। यहाँ पे अदरक को आपको पहले पीस लेना है थोड़ा सा। तो चलिए यहाँ पे मैं आधे अदरक को पीस लेती हूँ। तो चलिए फ्रेंड, मैंने अदरक को पीस लिया है, आप देख सकते हो थोड़े से रेसे रेसे इसमें दिखने लगेगी। अब इसी में आपको ऐड कर देना है लहसुन, थोड़े से लहसुन भी यहाँ पे आपको ऐड कर देना है। इससे क्या होगा, इसका मिक्सचर बहुत अच्छा फाइन हो जाएगा। नहीं तो हम क्या करते, एक ही साथ दोनों को पीस लेते हैं, इसकी वजह से ना तो वो फाइन पीसा जाता और बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो इसे लंबे समय तक हमें स्टोर करने के लिए एक चम्मच यहाँ पे आपको नमक का यूज़ करना है। ऐसे अच्छी तरीके से हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो चलिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, बहुत ही फाइन हमारा पेस्ट बनके रेडी हो गया है। तो इसमें जो हमने नमक यूज़ किया था उसकी वजह से इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अगर इसको आप रमज़ान में यूज़ करना चाहते हो तो इसके क्यूब बना के आपको डीप फ्रीज़र में रख देने हैं। जब भी आपको चाहिए एक क्यूब निकाल के आप यूज़ कर सकते हो। पर मैं इसे एक कंटेनर में भर के रख देती हूँ, एयर टाइट कंटेनर में, और अच्छी तरीके से इसे फ्रीज कर लेती हूँ। बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। दो से अढ़ाई महीने तक, आप इसे तीन महीने तक भी चला सकते हो अगर आपने क्यूब बना लिए तो। तो चलिए यहाँ पे हमारा adrak lahsun ka pest बन चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए। मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी आप फॉलो कर सकते हैं।